चले इस तो बात करते हैं इस एक और नहीं कुछिन के बारे में इस कुछिन में एक्जामने ने का है आप दा विनर गॉट प्रेट जो गॉट एक और दाल सकते थे और जो वोट डाली गई उसका ना 80% वेलिट था उसके बाद जो जीतने वाला केंडिटेट है उसने उसका 60% लिया और उसको जो वोट मिली वो 648 00 थी तो एक्जामनर पूछ रहा है कि जो वोट डालने लायग थे टोटल वो कितने परसन थे वो ये बताना है तो माल नेते कि टोटल जो वोट डालने वाले थे जो वो डाल सकते थे वो थे आपके 100 अगर 100 थे तो उसमें से सिर्फ डाल कितने सकते थे आपके 90 यानि कि बाकी बच्चे होंगे अंडर 19 होगे यानि कि 90 अब उसमें से क्या हुआ 80% तो वैलेड थे और 20% अवैड थे तो 80% इसका निकालूगा यानि का 60% निकाल दीजिए तो 6 बटे में आप 10 कर दीजिए तो ये किसके बराबर होना चाहिए आपका ये 64800 के बराबर होना चाहिए तो 6 से कार दीजिए आप बारा चिक बहातर और बारा निम्मा एक्सवाट तो ये दो और ये आपका तीन और ये दो पांच तो इसका मतलग इतना जाएगा 1500 अगर इस पूरे नंबर को मैं 1500 यानि 1500 से मल्टिप्लाइ करो तो यही वोट आई जिसे से मल्टिप्लाइ इस से मल्टिप्लाइ कर दीजिए यानि 1540 यानि कि डेट लाग यानि कि option जो मेरे पास में C होगा वो इस question के लिए correct होगा I hope आप सभी question समझ में आया होगा